ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐसा मोहिनी मंत्र जिसको कि आप उम्र भर भूल नहीं पाएंगे। ये एक वरदान है जो आज आपको मिलने वाला है। ये कुछ उन गिने चुने मोहिनी मंत्रों में आता है जो कि आपकी मंशा को पूरा कर सकते हैं। अगर कहीं ढूंढने जाएं मोहिनी मंत्र और ये वाला मंत्र मिल जाए तो समझिएगा कि आपका दिन आज अच्छा है। भारतवर्ष में बहुत समय पहले एक सिद्ध तांत्रिक हुई हैं जिनका नाम है लोना चमारी। कुछ विद्वानों के अनुसार उनका जो जन्म है वो अमृतसर शहर के चमार गांव में हुआ था। वहाँ के जो चमार जाति वाले लोग थे उनके बीच में उनका जन्म हुआ था। और कईयों की तो ऐसी मान्यता है कि जो गोरखनाथ की जो माता थी उनकी शिष्या रही हैं लोना चमारी। तो अब तक जितने भी साक्ष्य मिले हैं वो ये प्रमाणित नहीं करते कि उनका असल में जन्म कहाँ हुआ था। बस हमें इतना पता है कि उनके जो गुरु थे वो इस्माइल जोगी थे, जिनसे कि उन्होंने पूरा तंत्र सीखा और उसके बाद वो प्रचलित हो गई। वो उन तांत्रिकों में आती हैं जो कि एक बार मंत्र दे दें तो वो कभी विफल नहीं होता। उनकी तूती पूरे संसार में बोलती थी। ऐसे तांत्रिक बहुत कम ही होते हैं। उनके कुछ ऐसे सिद्ध मंत्र हैं जो कि आम भाषा में, आम बोलचाल की भाषा में आप समझ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, लेकिन इनका जो प्रभाव है वो बहुत अत्यधिक होता है। यदि एक बार किसी पर लगा दिया जाए तो वो लगकर ही रहता है। जो लोना चमारी हैं इनको बहुत से प्रांतों में जाना जाता है, जैसे बंगाल हो गया, राजस्थान हो गया, पंजाब हो गया। तो मेरा एक मत ये भी है कि ये क्या पता भ्रमण करती हूँ और जहाँ जहाँ ये गई, जहाँ जहाँ इन्होंने अपने चमत्कार दिखाए, वहाँ वहाँ के लोग इनको पूजने लग गए, मानने लग गए। ये इतनी चमत्कारी महिला थी कि इतनी बड़ी तांत्रिक थी कि ये जहाँ जाती थी कोई ना कोई चमत्कार कर देती थी। और आज इन्हीं का एक ऐसा मंत्र मैं आपको दूंगा जो कि बहुत ही पावरफुल है, मोहिनी मंत्र जिसे कहते हैं। किसी को वशीभूत करने के लिए जो मंत्र बना है लोना चमारी का, वो आज मैं आपको देने वाला हूँ। और ये इतना गुप्त रखा गया था कि आज तक इसकी आपको कोई कॉपी भी नहीं मिलेगी। दूर दूर तक इसका नामो निशान ही मिटा दिया गया था, क्योंकि ये सारे के सारे स्वयं सिद्ध मंत्र हैं, शाबर मंत्र हैं। एक बार कर देने से ही अपना काम कर देते हैं। इसको क्या, कैसे करना है कि सबसे पहले आपको एक लाल रंग का पुष्प लेना है। लाल रंग के पुष्प को धूप, नवे, दीपक सब दिखाकर उसके बाद उस पर इस मंत्र को पढ़ देना है। ओम कामरू देश तेकर फूल बिने लोना चमारी, यो वास फूल की आवे वास। तो अमुकी हमारे आवे हमारे पास, मतलब अमुकी जो भी जो भी साध्य है, जिसको भी आप अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं, उसका नाम आप अमुकी की जगह रखें। वो चाहे पुरुष हो स्त्री, आप किसी का भी नाम ले सकते हैं। अमुकी आवे हमारे पास, मेरी भक्ति गुरु की शक्ति, फूरो मंत्र ईश्वरो वाचा। मंत्र थोड़ा बड़ा है तो एक बार फिर से। ओम कामरू देश तेकर फूल बिने लोना चमारी, यो वास फूल की आवे वास, तो अमुकी आवे हमारे पास। अमुकी में आपको अपने साध्य का नाम लेना है, जिसको भी आप आकर्षित करना चाहते हैं। मेरी भक्ति गुरु की शक्ति, फुरो मंत्र ईश्वर वाचा। आपको क्या करना है, ये जो मंत्र है इसकी सात माला आपको किसी भी लाल रंग के फूल पर या गुड़हल के फूल पर आपको अभिमंत्रित कर देनी है। 108 की संख्या में इसका जाप करना है आपको, और 8, 10, 15 जितना अधिक हो सके, जितना अधिक आप करोगे उतना ही अधिक ये प्रबल होगा। लेकिन एक बार में ही आपको करना है। अगर बीच में आप रुक गए तो वो माना नहीं जाएगा। यदि आपने एक बार में, आप सुबह बैठे शाम तक आपने 10 माला कर दी तो वो 10 माला ही मानी जाएगी। अगर आपने बीच में ब्रेक ले लिया तो वो नहीं माना जाएगा। बस एक बार में आपको करना है। फिर उस फूल को अपने पास सुखा कर रख लें, और जब भी कभी जिस भी स्त्री पुरुष को वश में करना हो, इस फूल को जो है थोड़ा सा इसका पाउडर बनाकर उसके सिर पर डाल दें। इससे जो भी स्त्री पुरुष इस पुष्प के संपर्क में आएगा वो रात दिन बस आप ही की माला जपेगा।
ये प्रोसेस बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि एक बार ये किसी पे कर दिया तो उसे अपनी सुध-बुध नहीं रहेगी। उसके लिए आप जो हैं ईश्वर से कम नहीं होंगे। जिसने भी ये मोहिनी लगाई होगी, बस दिन रात यदि वो उसे नहीं मिलता, नहीं देख पाता, तो बस रोता रहेगा, रातों को सोएगा नहीं, बस अपने साध्य के बारे में सोचता रहेगा। और यदि दोनों का मिलन हो जाता है तो दोनों बिल्कुल आराम से हंसी खुशी जीते हैं। तो कभी भी इस मंत्र का दुरुपयोग ना करें। ये चीज़ें जो हैं आपका काम बना सकती हैं तो बिगाड़ भी सकती हैं। कभी भी इनकी परीक्षा ना लें। यदि मन में सच्चा प्यार हो, ग्रह कलेश हो रहा हो, पति पत्नी में बनती ना हो, उस जगह पर इन मंत्रों का काम किया जाता है। तो पिछले ज़माने में क्या होता था, पुराने ज़माने में जो लोना चमारी थी वो किसी को आसक्त करने के लिए ये नहीं करती थी, ये जनहित के लिए करती थी। और कई लोग ऐसे भी होते हैं, आजकल आप देखिए, मैं अभी कल वीडियो ही देख रहा था कि जो राम मंदिर बना है वहाँ पर राम की एक झांकी निकल रही थी, तो एक सज्जन जो है वो चढ़ गए ऊपर, उस मूर्ति को जो है कहीं से तोड़ रहे हैं, मरोड़ रहे हैं। तो ऐसे लोग भी हैं। तो यदि आपको कुछ बुरे कमेंट्स आते हैं, कुछ अभद्र टिप्पणियां कोई करता है, तो उस पर ध्यान मत दीजिए, क्योंकि ऐसे लोग होते हैं। आपको क्लिप्स में मिल जाएंगे, हर जगह ऐसे लोग होते हैं। तो मैं ये जो चीज़ें हैं ये साधुगण के लिए बना रहा हूँ, जिनकी मति ठीक है। अब जिसकी मति ही ठीक नहीं है फिर वो क्या करेगा बताइए। जो कुआं है वो शीतल जल पीने के लिए होता है, लेकिन उसमें कोई डूब कर मर जाए तो फिर इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। तो ये जो विद्या है ये हर किसी के लिए नहीं बनी थी, जैसे कि मैं अब आपको बता रहा हूँ, तो ये आम जनता के लिए नहीं बनी थी। इसके लिए विद्वान होते थे जो कि इस पर गहन अध्ययन करते थे और उसके बाद उन्हें तांत्रिक कहा जाता था। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आपके अंदर भी वो सामर्थ्य आए, आपके अंदर भी वो विद्या आए और इस विद्या को हम फिर से जीवित कर पाएँ, इसलिए आपको ये मंत्र बताए जा रहे हैं। तो अपने गुरु का कभी भी नाम नीचे नहीं डूब डूबने देना चाहिए। यदि आप कोई त्रुटि करते हैं तो गुरु आपको संभाल सकता है, लेकिन आप इसमें इसका दुरुपयोग करेंगे तो गुरु भी आपको नहीं बचा पाएगा। तो सात्विक होकर, एकाग्रचित्त होकर इस मंत्र का प्रयोग कीजिएगा तो आपको सफलता अवश्य मिलेगी। एक बार मैं फिर से कह दूं कि इसका कभी भी दुरुपयोग ना करें।
अपना घर बचाने के लिए कोई कलह कलेश ना रहे, आप आराम से ज़िंदगी जी पाएँ, अपने साथी को पाने के लिए यदि आप चाहते हैं किसी से शादी करना, तभी इसको प्रयोग में लाइएगा, आंख मूंद के लाइएगा, कोई इसमें डरने की बात नहीं है। लेकिन किसी के दिल को तोड़ने के लिए, किसी को नीचा दिखाने के लिए इस मंत्र का प्रयोग ना करें। इसको हमेशा तभी प्रयोग में लाएं जब आप इन शक्तियों को संभालने का सामर्थ्य रखते हो, अन्यथा ये चीज़ें अनएथिकल हैं। अगर कुछ पूछना हो, कुछ समझ ना आया हो, या कोई ऐसी जिज्ञासा हो जो कि आपके भीतर घर कर गई हो, तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं triple nine two eight four सोलह पच्चीस पर। और मेरी मेल आईडी है info at the rate Mohini Vidya dot com. धन्यवाद।